VIDEO 5G Chapter-5 और आज इस VIDEO 5G में होमवर्क में आपको ट्राई पेज नंबर 88 और पेज नंबर 91 पर सॉल्व करनी है। ओके, तो आज आपको टू ट्राई सॉल्व करनी है। तो स्टूडेंट्स फर्स्ट है पेज नंबर 88, ठीक है। तो आपको सिंपल है, टू क्वेश्चन हैं इसमें, ठीक है। टेक एनी पोस्ट कार्ड, तो आपको पोस्ट कार्ड लेना है, ठीक है। तो ये तो आप जानते हैं इस टाइप से होता है पोस्ट कार्ड, इस टाइप से, ओके। तो आपको पोस्ट कार्ड लेना है और पोस्ट कार्ड लेने के बाद आ, लिखा है इसमें use the above technique to measure its two adjacent sides, ठीक है। आपको ये साइड आपको मेज़र करनी है, एक साइड ये वाली और एक इस साइड ये, ठीक है। ये तो उसका लिफाफा होता है, पोस्ट कार्ड इसके अंदर होता है। तो आपको टू साइड्स आपको मेज़र करनी है, किससे, स्केल से, रूलर से करनी है और डिवाइडर से करनी है। आपको मैंने बताया था मेज़र करना, ठीक है। तो उसके बाद क्या है, select any three object having a flat top. ऐसे तीन ऑब्जेक्ट लेने हैं जो ऊपर से फ्लैट हों, ठीक है। अब जैसे आपका बॉक्स होता है, ज्योमेट्री बॉक्स हो सकता है, ठीक है, और भी है। Measure all sides of the top using a divider and a ruler, आपको वो मेज़र करनी है उसकी साइड्स, ठीक है। तो सेम क्वेश्चन है, लेकिन इसमें इसके अलावा आपको थ्री ऑब्जेक्ट लेने हैं, ओके। अब स्टूडेंट्स आपको बता देता हूँ मैं, जैसे ये बॉक्स है, ये फ्लैट नहीं है, यहाँ गोल है, ठीक है। तो ऐसे नहीं लेना है, बिल्कुल ऐसा फ्लैट हो, ठीक। या इस टाइप से आपको फ़ोन लेना है, मोबाइल लेना है, ठीक है, उसकी साइड मेज़र मेज़र करनी है, या फिर आप इस टाइप से ले सकते हैं कोई ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, ओके। तो आपको पेज नंबर 88 पर ट्राई दी है, ये आपको सॉल्व करनी है, ठीक है। जैसे ही चैप्टर शुरू होता है, स्टार्ट होता है, उसके बाद ही है, ठीक। अब स्टूडेंट्स फिर आपको पेज नंबर 91 पर एक ट्राइदिस और दी है, वो आपको सॉल्व करनी है। यह है ट्राइदिस एक्सरसाइज 5.2 से जस्ट पहले है, जस्ट पहले है, ठीक है। तो एक्सरसाइज 5.2 से जस्ट पहले है ये, और इसका इसमें थ्री क्वेश्चंस हैं, ये आपको सेल्फ सॉल्व करना है, ठीक। तो मैंने आपको बता चुका हूँ उसका बेसिक कि किस टाइप से सॉल्व करते हैं क्या, तो मैं उसको बता चुका हूँ, ठीक है। बताने का मीन्स ये है कि आपको मैंने एक्सरसाइज में इस तरह क्वेश्चंस आए थे, तो जैसे इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, देखो मैं सॉल्व भी कर रहा हूँ, लेकिन आपकी हाँ अगर आप इस तरह से मैं आप इसको देखेंगे वीडियोस को तो आपको उसमें हेल्प मिलेगी, ये हो सकता है, ठीक है। तो आप देखिए वीडियोस को, ठीक है, फिर उसके बाद सॉल्व करना, डायरेक्ट सॉल्व मत करना वीडियोस को, उसको ठीक है। डायरेक्ट सॉल्व जो है सॉल्व मत करना होमवर्क को, पहले आप मेरा जो मैं इसको दे मतलब बता रहा हूँ तो पहले इसको सुन लें आप पहले, ठीक है। तो उसका क्वेश्चन है what is the angle name of half revolution. Half revolution में कौन सा एंगल बनता है? तो जैसा कि मैंने आपको नोट बताया है, यह है VIDEO 5E में, ठीक है, VIDEO 5E में, VIDEO 5E है और डेट भी मैंने डाल दी है इसमें कब मैंने अपलोड की है, और इस पर मैंने लिखा है, इसको मैंने नोट्स, देखो नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, हर वीडियो के नोट्स को देखा करें और उसको समझा करें, ठीक है, उसको नोट किया करें। जैसे मैं लिखा है one upon half revolution means होता है स्ट्रेट एंगल, ठीक है। तो इसका आंसर तो वैसे यही है ना, बहुत सिंपल हो गया देखो, ठीक है। तो इसका आंसर ही है, तो आपको इस तरह से करना है। अब सेकंड क्वेश्चन है what is the angle name for one fourth revolution. देखो वन फोर्थ रिवॉल्यूशन में कितना एंगल बनता है, देखो वन फोर्थ रिवॉल्यूशन मैंने वन फोर्थ रिवॉल्यूशन में तो मैं एक काम करता हूँ, वन फोर्थ रिवॉल्यूशन में से मैंने आपको समझाया तो था, लेकिन एक मिनट को वन फोर्थ रिवॉल्यूशन देखो स्टूडेंट्स वन फोर्थ रिवॉल्यूशन मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है, one fourth revolution means one right angle, ठीक है, इसका मीन्स ये होता है वन राइट एंगल, आप समझते होंगे, मैं समझता हूँ, तो इसका आंसर ये है सेकंड वाले का। तो इस तरह से करना है, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ, देखो मैं इसको, मैं इसको सॉल्व कर देता हूँ, ठीक है, एक मिनट रुकिए आप लोग। देखो वन फोर्थ, देखो ये, ठीक है, इस तरह से होता है ना, तो वन फोर्थ इतना हो गया, ठीक है, वही ये वन फोर्थ, ये वन फोर्थ होता है, ये वन फोर्थ होता है, ये वन फोर्थ होता है, तो ये वाला पार्ट वन फोर्थ, ये वाला वन फोर्थ, ये वन फोर्थ, ये वन फोर्थ, ठीक है। तो वन फोर्थ मीन्स होता है राइट एंगल, नाइन्टी अंश, नाइन्टी अंश को क्या बोलते हैं, राइट एंगल बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको करना है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड है, draw five other situation for one fourth half three fourth revolution on a clock. देखो क्लॉक मैंने इस तरह का क्वेश्चंस आपको मैंने समझाया है, ठीक है, तो उस तरह से क्वेश्चंस मैंने आपको समझाया है, तो आप इसकी हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। थ्री फोर्थ है, ठीक है, थ्री फोर्थ वन हाफ, ठीक है, तो इस, इसमें हेल्प ले सकते हैं, ठीक। अब स्टूडेंट्स ये आपको ट्राई दिस थी, ठीक है, पेज नंबर 88 और पेज नंबर 91 पर, तो ये टू, ये आपको टू ट्राई दिस ये सॉल्व करना है, सेल्फ सॉल्व करना है, ठीक है। और हो सके तो आप फिगर बना देना, ठीक है, जैसे मैंने फिगर बना के सॉल्व किए हैं क्वेश्चंस एक्सरसाइज 5.2 के क्वेश्चन मैंने मोस्टली जो है क्वेश्चंस को मैंने फिगर बना के ही सॉल्व किया है, ताकि आपके समझ में आए और आप जब भी उसको समझें तो ईजिली हो।
ठीक है, तो आप लोग भी एक काम करें कि इन क्वेश्चंस को फिगर के अगर माध्यम से समझा सकें तो बेस्ट रहेगा। और इसकी जस्ट जो मैंने आपको अभी समझाई थी ट्राइजीस, ये आपको मैंने ट्राइजीस समझाई थी, इसको भी फिगर्स बना के अगर कर दें तो बेस्ट है। देखो देखो क्या होता है, फिगर से टीचर्स भी आसानी से समझ सकता है और स्टूडेंट्स भी, ठीक है। तो जब आप मुझे होमवर्क में सॉल्व करेंगे, होमवर्क आप सॉल्व करेंगे और जब मुझसे चेक कराएंगे होमवर्क, तो मैं समझाऊंगा हाँ बच्चे ने अपना माइंड का यूज़ किया है, ठीक है। तो आप लोग फिगर पे बहुत ध्यान दें और फिगर हो सके तो बनाएं, ठीक है। तो अगर लग रहा है कि इस क्वेश्चंस में फिगर होना चाहिए तो उसको बनाएं। तो ये क्वेश्चंस, थ्री क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं और ये मैंने वो दिए हैं आपको पेज नंबर 88 पर ट्राई दिस थी, वो भी आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो आज मैंने टू बताई थी ट्राई दिस, ठीक है। तो एक ये वाली और एक ये, तो आपको दोनों ही ट्राई दिस सॉल्व करना है। कोई भी आपको डाउट हो, ठीक है, कोई क्वेश्चंस नहीं कर मिले तो आप मुझे बताना, ठीक, उसके लिए मैं आपकी हेल्प करूँगा। तो स्टूडेंट्स आज का वीडियो यहीं तक, और मेरी आपसे एक बार अपील यही है कि अगर आपका किसी भी चैप्टर में, किसी भी टॉपिक में वर्क कंप्लीट नहीं है तो प्लीज़ मुझे बताएं। अगर आपको कोई क्वेश्चंस में कोई डाउट हो, सही है, या आपको क्वेश्चंस नहीं हो रहा है या उस क्वेश्चन में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, तो आप मुझे बताएं, मैं उसके लिए हेल्प करूँगा आपकी, बताऊँगा आपको, ठीक है। तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मेरे को सेंड करें, डिस्कस, मुझे बताएं, ठीक। अच्छे से पढ़ें, मन लगा कर पढ़ें और क्वेश्चंस को अपने आप ही सॉल्व करने की कोशिश करें, केयरफुली करें। और स्टूडेंट्स, मैं आपसे हर बार कहता हूँ, हर बार कहता हूँ कि पहले वीडियोस को देखें, समझें, उसके बाद वीडियो के नोट्स को अपनी कॉपी में नोट करें, नोटबुक में नोट करें। मैं हर वीडियोस में समझाता हूँ ये बात, ठीक है। और एक बात और कि जो मैं आपको असाइनमेंट देता हूँ, टेस्ट देता हूँ, प्लीज़ उसे सॉल्व करें, ये बहुत ज़रूरी है, ठीक। आप इसे सॉल्व करें, समझें। Okay, thank you, bye.